हेलो नमस्कार आप सभी का फिर से सुवागत है वी टेक पर और अगर आप थोड़े बोट टेक के अंदर है थोड़े बोट इंफरमेशन रखते है तो आपको पता होगा कि गूगल का गूगल आई युट तुथाउसट एटी नभी चल रहा है और कल इनका फर्स डे था तो कल क्या-क्या नए फीचर आये क्या नई चीज आये जिसके बारे में आज में बात करने जा रहा हूं वो है हमारा गूगल का डूपलेक्स या फिर हमकर गूगल असिस्टेंट और एडवांस हो चुका है या एडवांस होने बाला है तो इसके बारे में आज बात इस वीडियो म सुनिये जो कल Google ने अपने launch event में दिखाई थी के अपने ने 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 वो है वाउवा ने शी करते हैं वाउत करे तेजय हो का घंप्क याल फ्रीज विकाव अवाई रूटो कर ने ने वाउ टे अंपवाई यू तंह ने ते आ. लूट्स की ट्रीजाए ने तो आपने एक कोल सुनी और कोल के देशे कि आपने देखा हुगा यह जो कोल हुई थी एक ओर्डर प्लेस करने के लिए, हैर कटिंग के लिए, एपोइंट्मेंट लेने के लिए उस कोल के अंदर बात हुई थी नॉमल दो परसन के अंदर और कहीं पर भी ऐसा नहीं था कि तो इसका मतलब Google Assistant हमारा इतना advanced हो चुका है और ये बहुत अच्छी बात है कि हमारा Google Assistant इतना advanced है कि एक person से एक person की तरह बात कर रहा है Like हम अगर अपने smartphone में use करते है Google Assistant तो हमेशा hey Google बोलते है या फिर hey करके हमें बात करने परते है ताकि हम Google Assistant को बताये कि हम उससे बात कर रहे है पर जब ये call place हुई तो इस feature के हमें दे क्या होता और as a third person like आपके लिए वो book कर देगा आपकी seat अब यहाँ पर आप कहेंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है बड़ी बात ये इसलिए है क्योंकि आप appointment लेते हो तो आपको वही time हो सकता है ना मिले लाइक बारा बज़े का इस call came the time बोला था पर दस बज़े के करीब time available था तो दस बज़े के time Google Assistant ने अपने आप book कर दिया तो आपकी convenience के हिसाफ से Google Assistant बात करके आपके लिए book कर देगा तो technology बहुत advance हो रही है और इस हिसाफ से robots जो हमारी पूरी दुनिया पर कबज़ा कर लेंगे like future आ रहा है हमारा इस तरह से हम देख सकते हो हमारा future किस direction में जा रहा है इस तरह चलता रहा तो machine learning बहुत अच्छी enhance होती जाएंगी और इसके plus points और 90 points दोनों होने वाले है तो चलो देखेंगे कि आगे किस तरह से आता है और main बात यह कि यह feature अभी पूरी तरह available नहीं है एक दो महीने में डंक से available हो जाएगा सारे Android devices में Google के जो pixel है उसमें तो आई जाएगा और साथी साथ देखने वाली बात यह होगी कि कितने time में यह Hindi language में available होता है इंडिया में सारे ल कुछी लोग यह उस पर कर पाएंगे इंडिया में तो उसके लिए Hindi में आने के लिए मेरे coding जब पिछली बार Google Assistant आया था तो बहुत टाइम लिया था इंडिया में Hindi में आने में Google Assistant को पर अभी मेरे coding साल में अगर Google Assistant यह Hindi में आ जाता यह वाला feature तो बहुत बड़ी बात होग होगी और हमारी technology बहुत स्पीड से आगे बढ़ रही है तो आज की वीडियो के लिए इतना ही मैं जो information थी कि हमारी technology कैसे बढ़ रही है Google का जो नया feature था उसके बारे में मैंने बात गई बाकि जो कल Android P launch होगा था उसका beta program launch होगा था और Google News की नही एप लाँच होगी थी जि तरह से एक trace हो रहा है हमारा future तो उसके बारे मैंने बात करी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो like, comment और share करें और हाँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल और subscribe नहीं किया है तो जल्ब कीजिए मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए, have a nice day